दोस्तों, Medicocare के एक नए वीडियो में आपका बहुत ही स्वागत और बहुत ही वेलकम है। आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये वीडियो है एक एंटी फंगल मेडिसिन के बारे में। एंटी फंगल मेडिसिन वो दवाएं होती हैं जो किसी भी फंगल इन्फेक्शन में चलती हैं। तो इसमें हम कुछ चीज़ों के बारे में बहुत ही क्लियर समझेंगे, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहो। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि griseofulvin किस बीमारी में इस्तेमाल होती है, किस बीमारी के लिए इसका इस्तेमाल होता है, क्या-क्या इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। इसी तरीके से इसको हमें खाली पेट लेना है या खाना खाने के बाद लेना है। कुछ लोग ये, ये भी क्वेश्चन करते हैं कि क्या हम इसको दूध के साथ ले सकते हैं। इसी तरीके से कितनी देर के बाद इसकी ये वर्क करती है, काम करना शुरू करती है, दो हफ्ते बाद, तीन हफ्ते बाद, एक हफ्ते बाद, कब आपको इसका रिजल्ट मिलेगा, पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से इसका, इसका क्या यूज़ होता है, क्या डोज होता है, एडल्ट में क्या डोज होता है। अगर हम एडल्ट में देना चाहें, जो बड़े लोग होते हैं उनमें हमें कैसे टैबलेट देना होता है, दो सौ पचास एम जी का, पाँच सौ एम जी का, कौन सा टैबलेट देना होता है, कैसे देना होता है, क्या कॉन्ट्राइंडिकेशन है, कौन से लोग इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसी तरीके से कौन-कौन सी इसकी ब्रांड आती है, किस नाम से आपको ये मार्केट में मिलेगा, इन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। थोड़ा सा वीडियो हो सकता है कि लंबा हो जाए, छः सात मिनट का हो जाए, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। कोई भी इंसान इस वीडियो को देखने के बाद इसके सारे यूज़, सारे इस्तेमाल और बॉडी पर पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से इसका जो है डोज सब समझ सकता है। तो अब हम सबसे पहले जानेंगे जो हमारा पहला सवाल था कि what is griseofulvin used for, यानी किन किस बीमारी में यूज टू ट्रीट, किस बीमारी में इसका इस्तेमाल होता है। तो ये एक एंटी फंगल मेडिसिन है। मैं आपको थोड़ा सा हाईलाइट करके दिखाता हूँ ताकि आप समझते जाएँ कि anti fungal medicine use to treat infection such as ringworm. Ringworm का मतलब होता है कि वही फंगल इन्फेक्शन, एथलीट फुट जो पैरों में होता है, जॉक इच अगर किसी की जांग वगैरह में फंगल इन्फेक्शन है, थाई वगैरह में है, fungal infection of the scalp यानी कि अगर किसी के सर पे फंगल इन्फेक्शन है, नाखून में है, इसी तरीके से हाथ पैर के नाखून में कहीं भी अगर किसी को फंगल इन्फेक्शन है तो उसमें griseofulvin Tablet का या griseofulvin का इस्तेमाल किया जाता है। अब हम जान लेते हैं कि what is the most common side effect of griseofulvin, इस, इस दवा का क्या सबसे कॉमन साइड इफेक्ट है। तो अब इसमें देखिए हेडेक अगर कोई ले रहा है तो सर दर्द हो सकता है, क्योंकि कुछ लोग हो सकता है कि लेने के बाद डॉक्टर ने दवा लिखी है, घर लाने के बाद उनको सर दर्द होने लगे, होने लगे, थोड़ा सा कन्फ्यूजन होने लगे, डायरिया हो जाए, डिजीनेस हो जाए यानी कमज़ोरी लगने लगे, इसी तरह की थकान हो जाए, कुछ पेट में कोई प्रॉब्लम होने लगे, ऐसी कोई भी दिक्कत होने लगे तो हो सकता है वो दवा बंद कर दें या उनको पर, सोचने लगे कि मुझे क्या हो रहा है। तो अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है और आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं है, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, हल्की फुल्की प्रॉब्लम है, तो आप कभी भी दवा बंद ना करें, बल्कि फ़ौरन अपने डॉक्टर से, जिस डॉक्टर ने आपको ये दवा दी है उसके पास जाएं, उसके बाद ही दवा को आप बंद करें, क्योंकि इस दवा को अगर एक बार आप चालू कर दें तो बंद नहीं करना होता है। अब हम चलते हैं अगले सवाल की तरफ जो हम मोस्ट कॉमनली इसके बारे में पूछा जाता है कि हमें इसको खाली पेट लेना है या खाना खाने के बाद लेना है, दूध के साथ लेना है। फिर उसके बाद हमारा दूसरा सवाल ये होगा कि कितने दिनों के बाद ये काम करना शुरू करती है, हमें कितने दिन बाद रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। तो हम हाईलाइटर ले लेते हैं ताकि आपको हम समझा सकें। तो इसमें देखिए, अगर आप ये पूछना चाह रहे हैं कि खाली पेट लेना है खाना खाने के बाद, तो पेशेंट को आप best to taken with with or after meal, यानी कि खाने के साथ ही आपको खाने के बाद ही लेना है फ़ौरन, या आप चाहें तो खाने के 10 15 20 मिनट के बाद ले लें या खाने के साथ ही ले सकते हैं। इसी तरीके से फैटी मील हो, यानी कि ऐसा ऐसा खाना हो जिसमें दूध हो, आइसक्रीम हो, ऐसी चीज़ें हों, तो फैटी मील के साथ इसको लेना ज़्यादा बेहतर है। ये क्यों इस ऐसा किया जाता है, क्योंकि अगर आप फैटी मील के साथ इसको लेंगे तो जो इससे खाने के बाद जो साइड इफ़ेक्ट, जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल साइड इफ़ेक्ट आते हैं, पेट में जो प्रॉब्लम होती है, वो इससे कम हो जाती है। इस तरीके से इस ये अच्छे से एब्जॉर्ब होती है ताकि जो इन्फेक्शन है वो उस आसानी से ख़त्म हो सके, मेडिसिन का जो असर है वो अच्छा है। अब हम जान लेते हैं कि how quickly does griseofulvin work, यानी कि कितनी जल्दी, कितनी दिन के बाद आपको ये असर मिलेगा। तो it usually takes a few week for skin or hair infection, यानी कि अगर आपकी स्किन में या बालों में कोई इन्फेक्शन है तो आपको दो से तीन हफ्ते में रिजल्ट मिलेगा। इसी तरीके से it can take up to up to a year for a nail infection to clear up, यानी कि अगर आपके नाखून में कोई फंगल इन्फेक्शन है, नाखून में हो गया है, तो ये एक साल भी ले सकती है ये दवा। एक साल धीरे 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 करके एक साल तक आपका पूरा नाखून जो है वो क्लियर हो जाएगा। तो इस दवा को अगर आप स्टार्ट कर दें, जो child must take the medicine until your doctor say the they should stop. आपके बच्चे को इस दवा को लेना पड़ेगा अनटिल जो डॉक्टर ये दवा दिया है जिसने उस वो इसको बंद कर दे। ये आप नीचे वाला लाइन देखिए, your child must take the drug, यानी कि उसको दवा को बंद नहीं करना है जब तक कि जो डॉक्टर ने जिसने दी है दवा वो ना कह दे बंद करने के लिए। अब हम डोज़ के बारे में जान लेते हैं कैसे इसका डोज़ लिया जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डोज पर के जी बॉडी वेट, तो five to fifty fifteen M G, यानी कि पाँच से लेके पंद्रह M G पर के जी पर डे के हिसाब से दे सकते हैं। इसको ऐसे समझ लीजिए आपकी ten M G पर के जी per day, five M G पर के जी पर डोज मॉर्निंग में और five M G पर के जी पर डोज इवनिंग में। इस हिसाब से आप इस दवा को दे दीजिए, ten M G पर के जी पर डे के हिसाब से हो जाएगा। अगर कोई बच्चा है, यानी कि कोई बच्चे का मतलब कोई पंद्रह साल का है, पंद्रह किलो का है, बीस किलो का है, तो उसमें हम five M G पर के जी पर डोज के हिसाब से टू डोज में डिवाइड करके दे देंगे इस दवा को। इसी तरीके से डबल डोज दिया जाता है किसी पेशेंट में जिसमें बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो, फंगल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो, तो उसमें हम छः से लेकर बारह हफ्ते तक इस दवा को देते हैं या दी जाती है, डॉक्टर्स एडवाइस करते हैं। अगर हम बात कर लें एडल्ट डोज की, एडल्ट में क्या इसका डोज होता है, तो पाँच सौ से हंड्रेड एक हज़ार एम जी का सिंगल डोज में या हम टू डिवाइडेड डोजेज में देते हैं खाना खाने के बाद, यानी कि खाना खाने के फ़ौरन बाद। ये ख्याल रखना आपको, खाली पेट नहीं देना है, बल्कि खाना खाने के फ़ौरन बाद देना है। पाँच सौ एम जी या हज़ार एम जी का एक टैबलेट दिन में एक बार आपको देना है। कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या है? पोरफायरिया की कंडीशन है या मोनिलियल इन्फेक्शन किसी को है तो उसमें हम इस दवा को अवॉइड करते हैं, इग्नोर करते हैं, नहीं देते हैं। अब हम जान लेते हैं कौन-कौन सी ब्रांड आती हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि जो भी लोग लेना चाहेंगे वो उनको इस तरह या अपने पेशेंट को देना चाहेंगे तो ग्राइसोविन के नाम से मिलेगी आपको मार्केट में, ग्राइसोविन के नाम से मिलेगी। इडीफुलविन टैबलेट आता है इसी तरीके से, फुलविन टैबलेट के नाम से मिलेगी, ग्राइसेक्टिन फोर्ट के नाम से मिलेगी, वलाविन टैबलेट 250 एम जी के नाम से मिलेगी, डर्मोनार्म के नाम से मिलेगी, ग्राइसोविन एफ पी के नाम से मिलेगी, माइकोनार्म टैबलेट 250 एम जी और 500 एम जी के नाम से ये दवा मिलेगी। इसका सिरप भी आता है, जो सिरप आपको माइकोनार्म के नाम से शायद मार्केट में आपको मिल जाए। तो ये इसके, इसका पूरा लेने का और इसको इस्तेमाल करने का पूरा तरीका हो गया। तो इस तरीके से अगर आप दवा देंगे, दवा इस्तेमाल कराएंगे अपने पेशेंट में तो 100% आपको रिजल्ट मिलेगा। कभी भी आप गलत दवा का इस्तेमाल ना करें। जैसे आप इस टैबलेट को देखिए तो ये टैबलेट आपको 250 एम जी का आपके सामने ये दिख रहा है, कहाँ चला गया, ये 250 एम जी का आपको दिख रहा है। तो ये टैबलेट अगर कोई एडल्ट लेना चाहे या कोई किसी बड़े को आप देना चाहें तो तकरीबन ये सुबह शाम एक एक टैबलेट या इसको तीनों टाइम भी आप दे सकते हैं, क्योंकि 500 एम जी का से लेके 1000 एम जी तक एडल्ट डोज होता है। तो आप इसको दो टाइम दें सुबह शाम अपने पेशेंट को, या फिर ए, तीन टाइम भी दे सकते हैं अगर किसी का वज़न ज़्यादा है। तो इस तरीके से इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप मेडिकल फील्ड से हैं, किसी भी मेडिकल नॉलेज को और अपना इम्प्रूव करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप कोई आम पर्सन हैं और अपनी जानकारी के लिए इस वीडियो को देख रहे हैं तो बगैर डॉक्टर के कंसल्ट के, बगैर डॉक्टर के सलाह के आपको किसी भी दवा का इस्तेमाल नहीं करना है, ताकि आपको कोई भी परेशानी, कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नुकसान ना हो। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks a lot, thanks for watching this video.